Dear learner, last episode में हमने देखा कि किस तरह से class 9 में network, networking और से जुड़ी हुए terminologies को हमने revision किया है और अब हम solely class 10 की topic स्टार्ट करने जा रहे हैं जिसमें से पहला हो जाता है आपका internet versus world wide web तो शुरू करते हैं, अब internet जैसे कि मैंने खा था रोटी खपड़ा मखान और internet इतनी एहम चीज़ बन गई है अपने life में, लेकिन कुछ चीज़े ऐसी होती है कि जुनको आप explain करने बोलो तो निकलता नहीं है वो मुह से है न, उस जैसे कि जब time खराब होता है आपके चहरे पर मुस्कान रहती है और जब कोई पूछे कि क्या हुआ तो आप उसे अलफाज में बयान नहीं कर सकते हैं उसी तरह से internet भी इतना हमबग चलाते हैं लेकिन जो definition आप देखने जा रहे हैं वो आपके सोच से जरा अलग है तो एक word में कहें तो हमारा internet जो है system हो गया एक system हो गया और यह कैसा system है यह पूरे दुनिया भर में फैला हु एक दूसरे से जुड़े होए रहते हैं ठीक है तो यह global system हो गया जिसमें की दुनिया भर के computer network interconnected रहते हैं और फिर उन network में जो devices लगे रहते हैं वो भी एक दूसरे से connect हो जाते हैं तो यह था आपका internet और इसके father को माना जाता है Mr. Winsurf Mr. Winsurf is the father of the internet फिर इसके बाद हो गया आपका worldwide web जिसे की हम www भी कहते हैं और जिसे की अब W3 कहा जाता है और जिसे की हम web के नाम से भी जानते हैं यह हो गया part क्या part किस चीज़ का part internet का part किस तरह का internet का part graphical part और graphics मतलब आपका image से जुड़ा हुआ या फिर जो दिखाई दे ठीक है तो internet के कितने सारे हिस्सें देखो आपको internet play करने के लिए hardware चाहिए उसके operating system चाहिए उसके अंदर का content चाहिए वीडियो वगेरा फिर satellites चाहिए यह वो क्या नहीं चाहिए और उसमें से सिर्फ वो वाला हिस्सा जिसे आप देखते सुनते हो जैसा कि YouTube पे आगर जो वीडियो चल रही है तो वो जो वीडियो आ आप देखते हैं और जो वेब रिसोर्स हो गया वेब रिसोर्स जैसे कि आपका कोई भी HTML वेब पेज, audio file, video file, animation जो कुछ भी इंटरनेट से आपको दिख रहा है वो आपका World Wide Web का हिस्सा हो गया और इन यह जो resources हैं इनको हम URL के जरीए locate करते हैं अब URL सब हम आगे हाइपर टेक्स्ट के जरीए जुड़ी हुई ही रहती हैं अब यह हाइपर टेक्स्ट किया है HTML में आपने कवर कर लिया है आगे बढ़ते हैं यह इसके फादर को माना जाता है Mr. Tim Berners-Lee बड़े महान है और भी कई चीज़ों को इन्होंने इजात किया है आपका Homework के बज़ यह पता कीजिए क्या और किसलिए यह मश्यूर हैं तो देर सॉल फर दिस वन टी एफटे भी है